Hello friends, welcome back on my channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 28 सितंबर 2020 और हम लोग डिस्कस करेंगे आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर, जिसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के किस जिले में सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति का अनावरण किया और भी बहुत कुछ हम आज के इसके अपने करंट अफेयर्स में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना समय गवा हुए हमारा 28 सितंबर का करंट अफेयर्स। दोस्तों, जो लोग इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। और अगर आप इस लेक्चर की और हमारे किसी अन्य लेक्चर की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो you can join our Telegram channel, link below description. एक महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों को यह भी देना चाहूँगा कि mppsc के लिए अभी तक काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का फोर्स आ रहा था कि please sir make video for MP history because of MP history specially material is not available. MP history के लिए स्पेशली मध्य प्रदेश के इतिहास के लिए मटेरियल अवेलेबल नहीं है इंटरनेट पर। तो इसी का, इसी को ध्यान में रखते हुए बहुत जल्द आपके सामने मध्य प्रदेश की जो पूरी हिस्ट्री है अकॉर्डिंग टू mppsc 2020 का जो नया सिलेबस है प्री का, उसके अकॉर्डिंग पूरी हिस्ट्री मैं कवर कराऊंगा आपको। और मेरी कोशिश यह रहेगी कि अभी वीडियो काफ़ी लेट हो रही है और हिस्ट्री में मेरी कोशिश यह रहेगी कि मैं अधिक से अधिक वीडियो आपको प्रोवाइड कर सकूं और बहुत जल्दी हम लोग कवर भी कर लेंगे। दो, लगभग एक या दो महीने में हम लोग पूरी हिस्ट्री कवर कर लेंगे। तो यही बस आपको सूचना देना चाह रहा था, आपका समय लेने के लिए क्षमा चाहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का करंट अफेयर्स। हमारा पहला क्वेश्चन है, कोरोना योद्धा सेवा सम्मान कार्यक्रम का शुभारंभ किसके द्वारा किया जाएगा? काफी इंपॉर्टेंट है कोरोना योद्धा, जैसा कि मैं कई बार आप लोगों से जिक्र कर चुका हूं, कोरोना योद्धा के अंतर्गत वह सब वीर कर्मचारी गण आएंगे जो किसी न किसी कारणवश इस सब महामारी के दौर में जनता की सेवा में इन्वॉल्व थे। यहां तक कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, डॉक्टर्स, नर्सेस, पुलिस ऑफिसर्स और भी जो सफाई कर्मी, इन सबको कोरोना वॉरियर्स का दर्जा दिया गया है। तो चलिए, हमारा ऑप्शन नंबर एक है नरोत्तम मिश्रा, विश्वास सारंग, शिवराज सिंह चौहान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, शिवराज सिंह चौहान जी उद्घाटन करेंगे कोरोना योद्धा सेवा सम्मान कार्यक्रम का। यह कार्यक्रम कब से शुरू होगा? अट्ठाईस सितंबर 2020 प्रातः 11 बजे से यह कार्यक्रम शुरू हो जाएगा और इसके अंतर्गत माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी इसका शुभारंभ करेंगे। और इसके अंतर्गत जैसा कि मैंने आपको बताया, वह सब कोरोना योद्धा जो इस महामारी के दौर में जनता की सेवा में निरंतर लगे रहे तथा उन्होंने अपनी सेवा के माध्यम से मानवता के उत्कृष्टता का परिचय दिया, तो उन सबको सम्मानित किया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें खास रखना है याद, किसके द्वारा उद्घाटन किया जाएगा, शिवराज सिंह चौहान, और 28 सितंबर को यह कार्यक्रम होगा। यहीं पर कोरोना की बात आई है तो कोरोना से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको रिवाइज कराना चाहूंगा, जैसे कि एक अभियान शुरू हुआ था आपका किल कोरोना वायरस अभियान, यह कितनी तारीख से शुरू हुआ था आपका?
एक जुलाई से। इसके बाद सेकंड हुआ था किल कोरोना वायरस अभियान टू, यह हुआ था आपका एक अगस्त से इसकी शुरुआत हुई थी। साथ ही साथ कोरोना वायरस से संबंधित एक और अभियान शुरू किया गया था जिसका नाम था रोको टोको अभियान। यह अभियान कब शुरू किया गया था? यह अभियान आपका शुरू किया गया था रोको टोको अभियान जो शुरू किया गया था, स्पेशली यह शुरू किया गया था सार्वजनिक स्तर पर कोई भी व्यक्ति अगर मास्क का प्रयोग नहीं करता है तो उसे मास्क उपलब्ध कराया जाएगा। अब जो मास्क उपलब्ध कराया जाएगा वह कहां से किया जाएगा? तो एक योजना शुरू की गई थी जीवन ज्योति योजना। जी हाँ, जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत महिलाओं के जो स्व सहायता समूह थे उन्हें मास्क निर्माण की जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड की गई थी और उन्होंने इस महामारी के दौर में मास्क उपलब्ध कराए, जिससे दो कार्य हुए, एक तो महिलाओं को रोजगार की प्राप्ति हुई और सेकंड is that mask की उपलब्धता बनी रही। तो यह सब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे हमारे कोरोना वायरस से संबंधित, क्योंकि हमारा उद्देश्य है आपको डीपली तरीके से इंफॉर्मेशन देना और आपको अधिक से अधिक क्वेश्चन रिवाइज कराना। चलिए आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आंतरिक शिकायत निवारण समिति गठित किस उद्देश्य से की गई है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये आंतरिक शिकायत जो निवारण समिति है प्रथम बार मध्य प्रदेश में गठित की गई है, तो यह और भी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाती है। 2008 का एक अधिनियम है, उसके अंतर्गत इसे अब अभी जब अभी तक यह डिले हो रही थी, परंतु अब इसे गठित कर दिया गया है। तो इसका उद्देश्य क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। ए, आपके किसी भी एग्जाम के हिसाब से, कोई भी एग्जाम हो, चाहे mppsc हो, कोई भी अदर एग्जाम हो, आप यकीन मान के चलिए यह क्वेश्चन बनने के काफी अधिक चांसेस हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर एक है वैकल्पिक विवाद समाधान तंत्र के अंतर्गत राज्य शासन ने पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के न्यायालयों में लंबित प्रकरणों के लिए इसका गठन किया है। और तीसरा ऑप्शन दोनों सही, और ऑप्शन नंबर फोर्थ इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीन, दोनों सही। जी हाँ, इसका उद्देश्य क्या है? वैकल्पिक विवाद समाधान तंत्र उपलब्ध कराना। वैकल्पिक it means alternate, जो भी डिस्प्यूट होते हैं, जिस तरीके से आप एक न्यायालय में जाती हैं, यहां पर क्या सिस्टम दिया गया है कि न्यायालय से बाहर वैकल्पिक ऑल्टरनेट एक व्यवस्था प्रोवाइड कराना, जो कि न्यायालय की जो लंबी प्रक्रिया है उससे बाहर निकालकर लोगों को त्वरित तरीके से निराकरण प्रोवाइड कराए। सेकंड क्या है, राज्य शासन के पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के न्यायालय में लंबित प्रकरणों के लिए। तो जो मध्य प्रदेश का पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग है, इसके न्यायालय में जो भी प्रकरण लंबित हैं, जो भी अभी पेंडिंग में पड़े हुए प्रकरण हैं, उन प्रकरणों के त्वरित निवारण के लिए यह वैकल्पिक निवारण समिति की गठित की गई है। चलिए हम इसको डीपली तरीके से देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, this question is very very important. तो आंतरिक शिकायत निवारण समिति का गठन हुआ। राज्य शासन ने पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के न्यायालयों में लंबित प्रकरणों के प्रभावी प्रबंधन तथा उनकी संख्याओं में कमी करने के उद्देश्य से वैकल्पिक विवाद समाधान तंत्र के अंतर्गत शिकायत निवारण प्रणाली स्थापित करने के लिए आंतरिक शिकायत निवारण समिति का क्या किया है, गठन किया है। मध्य प्रदेश राज्य मुकदमा प्रबंधन नीति 2018 के अनुसार विभाग में परिहार्य मुकदमेबाजी का निवारण नियंत्रण करने के प्रयोजन से राज्य स्तर पर शासन विवादाध्यक्ष कार्यक्रम अधिकारी स्तर से संबंधित प्रकरणों, शिकायतों के निराकरण के उद्देश्य से उपरोक्त समिति का गठन किया गया है। पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग के जो आपके पंचायत एवं ग्रामीण विभाग पर मुख्य सचिव होंगे, प्रमुख सचिव होंगे, यह समिति के क्या होंगे, अध्यक्ष होंगे। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट है। अगेन यह है, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा ग्राम कोंद में, जी हाँ, यह एक ग्राम का नाम है कोंद में, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का अनावरण हुआ है। यह किस जिले में है? मध्य प्रदेश का यह जिला है और कहाँ पर यह कोंद ग्राम पड़ता है, किस जिले में पड़ता है? ऑप्शन नंबर एक है आपका धार जिला, सागर जिला, उज्जैन जिला या भोपाल जिला। इसका राइट आंसर है आपका धार जिला। जी हाँ, धार जिला में यह प्रतिमा का अनावरण किया गया है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की यह प्रतिमा है और इस अनावरण के दौरान माननीय मुख्यमंत्री जी और मध्य प्रदेश से राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया भी सम्मिलित हुए थे। यहाँ पर आपको एक और चीज याद दिलाना चाहूंगा, भोपाल में भी इसी तरीके से एक मूर्ति का अनावरण किया गया था, वहां पर थी भारत माता की प्रतिमा। और उज्जैन में क्या है, भारत में पहली बार कहीं पर अगर भारत माता का मंदिर का निर्माण किया गया था तो उज्जैन में वहां पर क्या किया गया था, निर्माण किया गया था। ऑप्शन नंबर दो है आपका सागर। सागर से क्या हुआ था, मध्य प्रदेश गंदगी छोड़ो अभियान की शुरुआत की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? मध्य प्रदेश के नगरीय निकाय मंत्री कौन है? भूपेंद्र सिंह द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। और मध्य प्रदेश का पहला पशुओं के लिए जो कंपोस्ट करके उसकी खाद बनाया गया, ऐसा संयंत्र लगाया गया, कहाँ लगाया गया? वह भी आपके सागर में लगाया गया। और सागर में ही दो कृषि विद्या जो विद्यालय हैं, जो कॉलेज हैं, उनकी प्रस्ताव वो भी प्रस्तावित हैं और लगभग बनकर तैयार भी हो गए हैं। तो चलिए देखते हैं, यह रहा मूर्ति का अनावरण किया गया माननीय शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा। चलिए देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने धार जिले के बदनवार तहसील के ग्राम कोंद में शनिवार को सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा का क्या किया, अनावरण किया। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट है यह भी। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने 1587 करोड़ की, की नर्मदा जो उद्वहन सिंचाई परियोजना का किया भूमि पूजन, यह किस जिले में है? यानी यह नर्मदा की जो परियोजना है यह किस जिले के अंतर्गत है? ऑप्शन नंबर एक है आपका धार, ऑप्शन नंबर दो है खरगोन, ऑप्शन नंबर तीन है मंदसौर और ऑप्शन नंबर चार है उज्जैन। इसका राइट आंसर है आपका धार जिला। जी हाँ, धार जिले में यह पंद्रह एट्टी सेवन जो है लगभग करोड़ की जो लागत आ रही है, यह नर्मदा के ऊपर एक सिंचाई परियोजना है, उसका क्या किया गया है, भूमि पूजन किया गया है। इसी प्रकार से नर्मदा के ऊपर सबसे बड़ा डैम कौन सा डैम बना हुआ है आपका, सरदार सरोवर बांध निर्मित किया गया है। और इससे लगभग कितने राज्यों को प्राप्त होता है जल? मध्य प्रदेश, गुजरात और इसका कुछ भाग जाता है आपका राजस्थान को भी इसका कुछ भाग प्राप्त होता है, और जिसमें से सबसे अधिक भाग प्राप्त होता है आपके मध्य प्रदेश को। यहीं पर आप देखिए सेकंड ऑप्शन है आपका खरगोन। यहाँ पर क्या फेमस है? यहाँ पर फेमस है, यहाँ पर नवग्रह मंदिर है जो काफ़ी फेमस माना जाता है। मंदसौर, मंदसौर में पशुपतिनाथ मंदिर है, यह अगेन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी तुलना की जाती है पशुपतिनाथ मंदिर से। उज्जैन, जैसा कि सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश की जो प्राचीन राजधानी, प्राचीन काल में, मौर्य काल में, गुप्त काल में यह राजधानी थी। इसका प्राचीन नाम क्या था आपका? अवंती। और यहाँ पर काफ़ी अधिक दर्शनीय स्थल है, जैसे कि आपका संदीपनी आश्रम हुआ, आपका कालिया देह है, महाकाल मंदिर है, मतेंद्रनाथ की समाधि है, भरतहरि विश्वेश्वर, यह सब जो काफ़ी स्थान है यह कहाँ पर है? आपके उज्जैन में है। चलिए आते हैं, देखते हैं क्या है पूरी न्यूज। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने 1587 करोड़ की नर्मदा उद्वहन सिंचाई परियोजना का किया भूमि पूजन, 313.28 करोड़ के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शनिवार को धार जिले के बंदनवार क्षेत्र के कोटेश्वर में एटीन, 1587 करोड़ रुपए की नर्मदा माइक्रो उद्वहन सिंचाई परियोजना का भूमि पूजन किया। इसके साथ ही 313.28 करोड़ के अन्य विकास कार्यों का लोकार्पण एवं भूमि पूजन किया गया। चलिए आते हैं हमारे जो हमारा सेगमेंट एक हम लोग डेली बेसिस पर आपसे पूछते हैं क्वेश्चन। तो मेरा आज का क्वेश्चन नर्मदा से संबंधित है, क्योंकि आज हमारे CURRENT AFFAIRS में दो से तीन बार नर्मदा नदी का जिक्र आया, जिसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी कहा जाता है। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के, जी हाँ, नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है। इतनी बेसिक इन्फॉर्मेशन तो सभी को होगी कि इसकी टोटल लंबाई कितनी है आपकी 13-12 किलोमीटर, और ओनली एमपी में इसकी लंबाई कितनी है आपकी 1077 लगभग इसकी एमपी के अंदर लंबाई है। तो आपको यह बताना है कि यह मध्य प्रदेश के कितने जिलों से, कितने डिस्ट्रिक्ट्स को क्रॉस करती है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वॉचिंग दिस वीडियो, बने रहिए हमारे साथ target for IAS and MPPSC with kk। चलिए आते हैं यहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पर, जैसे कि अभी चर्चा में रहे हैं विक्रम संवत, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक जो पुरातत्व विभाग की सभा चल रही थी उसके अंतर्गत यह लिया गया है। तो विक्रम संवत के प्रवर्तक विक्रमादित्य उज्जैन के शासक थे और विक्रमादित्य की ऐतिहासिकता का प्रख्यात विद्वान कौन है, इनका नाम डॉक्टर एस के वाजपेयी का व्याख्यान हुआ, उसमें उन्होंने इनका जिक्र किया। इस तरीके के क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं, जो स्पेशली mppsc में इनडायरेक्टली इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम डिस्कस करते हैं क्या है पूरी न्यूज। संचालनालय पुरातत्व अभिलेखागार एवं संग्रहालय मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा आयोजित वेब श्रृंखला का छठा ऑनलाइन व्याख्यान शनिवार को आयोजित किया गया। उज्जैन के शासक विक्रमादित्य की ऐतिहासिकता पर व्याख्यान भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के बेंगलुरु सर्कल के अधीक्षक पुरातत्वविद डॉक्टर शिवकांत वाजपेयी द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसके अंतर्गत क्या किया गया हम पूरा डिस्कस डीपली तरीके से देखते हैं। डॉक्टर वाजपेयी ने विक्रमादित्य से संबंधित ऐतिहासिक साक्ष्यों, लोक कथनाकों, अभिलेखों, साक्ष्यों, पुरातत्व साक्ष्यों के आधार पर ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में मध्य भारत के विशाल गणराज्य होने का प्रमाणित किया। मालवा गणराज्य की राजधानी उज्जैनी थी, अभी हमने डिस्कस भी किया था। उज्जैनी का प्राचीन नाम क्या था? अवंतिकी था, जिसके शासक कौन थे? विक्रमादित्य लोकप्रिय शासक थे। शकों को पराजित कर विक्रमादित्य ने उज्जैन को अपनी राजधानी बनाई थी। ईसा पूर्व जो 57 का सावंत चलाया था, जिसे आज क्या कहा जाता है? विक्रम संवत कहा जाता है। अब हम देखते हैं जो प्रख्याता जो इतिहासकार थे डॉक्टर वाजपेयी जी, इनका क्या जीवन परिचय है, इनको किन किन अवार्डों से नवाजा गया और किन क्षेत्रों में इन्होंने कार्य किया है। तो डॉक्टर वाजपेयी को उनके लोकप्रिय कार्य प्रारंभिक बौद्ध धर्म एवं समाज के लिए उन्हें वर्ष 2003-4 में इंदिरा गांधी नेशनल अवार्ड प्रदान किया गया था। वे कलश Kaushal general archaeological survey of India और छत्तीसगढ़ पुरातत्व विभाग से भी क्या रहे हैं, जुड़े हुए रहे हैं। इसी के साथ हमारा आज का करंट अफेयर्स खत्म होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो लगी हो तो प्लीज शेयर करिए, अच्छी लगी हो वीडियो तो शेयर करिए, क्योंकि आपका एक शेयर, आपका एक लाइक, आपका एक सब्सक्राइब हमारा मोटिवेशन बढ़ाता है। Thank you so much watching this video.